दोस्तों, अगर आप रेलवे एनटीपीसी या रेलवे ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छी एक टेस्ट सीरीज आई है, जिसमें आपको सात से भी ज़्यादा टेस्ट सीरीज देखने को मिल जाएंगे और साथ ही साथ उसका प्रैक्टिस सेट भी आपको मिल जाएगा सॉल्यूशन के साथ। इस टेस्ट सीरीज की कीमत सिर्फ और सिर्फ चालीस रुपये है। सात टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगे, सॉल्यूशन के साथ मिल जाएंगे और उसी पैटर्न पे आपको मिलेंगे जिस पैटर्न पर रेलवे एनटीपीसी का एग्जाम और रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम कराया जाता है। इस टेस्ट सीरीज की कीमत सिर्फ और सिर्फ चालीस रुपये है। अगर आपको ये परचेज करना है तो नीचे दिया हुआ व्हाट्सअप नंबर आप वहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में आप चेक करेंगे तो वहां भी आपको व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप व्हाट्सअप पर कांटेक्ट करेंगे, आपको सिर्फ और सिर्फ चालीस रुपये यहाँ पे देने पड़ेंगे और आपको जो है सात टोटल के टोटल टेस्ट सीरीज आपको दे दिए जाएंगे। प्रैक्टिस सेट वो भी सॉल्यूशन के साथ मिल जाएगा सेम पैटर्न पे जैसा कि रेलवे एग्जाम कंडक्ट कराता है। अगर आपको ये चाहिए तो नीचे दिया हुआ व्हाट्सअप नंबर उस पर जरूर आप कॉन्टैक्ट करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों, बिहार दरोगा के लिए मॉक टेस्ट रोज रात नौ बजे अपलोड की जाती है हमारे चैनल पे, तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को और साथ ही में जो बेल का आइकॉन आता है घंटी, उसे भी दबा दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके सारे दोस्तों को मिल सके, आपके सारे स्टडी ग्रुप में शेयर कर दीजिए। वीडियो जितना ज़्यादा लाइक करते हैं हमारा हौसला बढ़ता रहता है, आपके लिए ऐसे मेहनत करते रहेंगे हम लोग भी। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए या बिहार दरोगा की तैयारी के लिए आपको पीडीएफ चाहिए तो नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में टोटल 40 क्वेश्चंस मैंने लाया हुआ है मॉक टेस्ट के लिए। टोटल के टोटल बीपीएससी पैटर्न पर आधारित है, सेम टू सेम जैसे बिहार दरोगा में पिछली बार पूछा गया था। तो टोटल 40 क्वेश्चन है। आपको जो है जो भी आंसर आते हैं नीचे कमेंट करके आंसर देना है और जिन्हें भी सही आंसर दिया लास्ट में एक क्विज का क्वेश्चन भी होता है, उसका सही जवाब देने पे आपको प्राइजेज भी मिलते हैं। तो टेस्ट, टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दीजिए और कोशिश करिए कि बहुत ही अच्छे से टेस्ट लगाएं, थोड़ा सीरियसली स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज का सबसे पहला क्वेश्चन, हाल ही में आरपीएफ द्वारा कौन सा अभियान चलाया गया है? हाल ही में आरपीएफ द्वारा कौन सा अभियान चलाया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट आपको जवाब देना है। The right answer is option number D, operation number plate. अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, हाल ही में किसने दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में कपड़ा गैलरी का उद्घाटन किया है? Right answer is option number C, Smriti Irani, वस्त्र मंत्रालय उन्हीं को मिला हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा विज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? Right answer option number A, Delhi में की गई है। अगला क्वेश्चन है, पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली की प्रसिद्ध किताब का नाम क्या है? पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली की प्रसिद्ध किताब का नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंधेरे से उजाले की ओर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मो सरकार योजना किस राज्य की है?
फटाफट आप सभी को कमेंट करना है। रोज़ रात नौ बजे वीडियो लाइव आती है, आप सभी को लाइव आ जाना है और मॉक टेस्ट देना है, आप कितनी तैयारी कर रहे हैं और कितने आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, बिहार दरोगा के लिए आप सक्षम है कि नहीं है। तो क्वेश्चन है, मो सरकार योजना किस राज्य ने स्टार्ट की है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा राज्य ने। अगला क्वेश्चन, हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? हिस्ट्री का क्वेश्चन है, मैंने इसमें हिस्ट्री, जीके, जीएस, करंट ये सारे क्वेश्चन मिलाए हुए हैं, जैसे कि बीपीएससी पैटर्न में पूछा जाता है। तो हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन सा चीनी भारत आया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वेनसांग। वेनसांग आए थे। अगला क्वेश्चन पूछेंगे हम लोग, पृथ्वी का सबसे गहरा स्थल क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पृथ्वी का सबसे गहरा स्थल कौन सा है? सभी कमेंट करना है। ऑप्शन नंबर ए, मृत सागर। अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू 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 इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। ये वर्ल्ड वाइड वेब जो है किस प्रोटोकॉल का उपयोग करता है? And the right answer is option number A, H T T P. H T T P. अगर आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो सबसे पहले आप ऊपर देखेंगे एकदम टॉप कॉर्नर पे, तो एच टी टी पी से स्टार्ट होता है, एच टी टी पी ऐसे, उसके बाद कॉलन देता है, फिर बैक स्लैश दिया रहता है। तो ये एच टी टी पी प्रोटोकॉल का यूज करती है। अगला क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व प्रसिद्ध खारे पानी के झील सांबर झील किस राज्य में स्थित है? इस ये क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है। तो उसमें पूछा गया था सांबर झील कहाँ, किस राज्य में स्थित है। तो ये जान लें कि सांबर झील जो है ये खारे पानी की झील है और ये कहाँ स्थित है? Right answer option number A, Rajasthan में स्थित है सांबर झील। अगला क्वेश्चन, बढ़ते हुए पौधों को किस तत्व की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है? जो पौधे अभी बढ़ने की उम्र में होते हैं तो उन्हें सबसे ज़्यादा क्या चाहिए होता है? चार ऑप्शन आपके सामने है। And the right answer is option number C, nitrogen यानी एन टू चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है? N two. चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में निजी क्षेत्र में पहला रेडियो स्टेशन कहाँ स्थापित किया गया है? Right answer option number B, Bengaluru यानी बैंगलोर में निजी क्षेत्र में रेडियो स्टेशन स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गारो जनजाति, ट्राइब से क्वेश्चन आता है, गारो जनजाति कहाँ की है? इसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। वेरी वेरी इजी क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन पे बढ़ेंगे हम लोग, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? Which one is the most important organ of flower according to life cycle? Question number thirteen, right answer option number C, फूल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है यानी पॉपुलिस्ट कहा जाता है? महाराष्ट्र के हैं, ये आपको ध्यान रखना है।
And the right answer is option number C, Gopal Hari Deshmukh. चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन रक्षक हार्मोन, जिसे कभी-कभी आपको इमरजेंसी हार्मोन भी कहा जाता है, तो जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होती है? Right answer option number A, adrenal ग्रंथि से स्रावित होती है और इसका नाम क्या है? एड्रीनलिन। अगला क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की व्याख्या करने का मुख्य अधिकारी कौन है? मतलब भारतीय संविधान की व्याख्या कौन कर सकता है? Right answer option number B, सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता है। अगला क्वेश्चन, दिल्ली में इंद्रप्रस्थ की खंडहरों पर दीन पनाह नगर किसने बसाया था? दिल्ली में इंद्रप्रस्थ की खंडहरों पर दीन पनाह नगर किसने बसाया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हुमायूं। अगला क्वेश्चन, भारत का वृद्ध व्यक्ति किस नेता को कहा जाता है? वृद्ध व्यक्ति, भारत का वृद्ध व्यक्ति वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, किस नेता को कहा जाता है? Right answer is option number C, Dadabhai Naoroji को। अगला क्वेश्चन, आधुनिक भारत का जनक किसे कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आधुनिक भारत का जनक। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, लास्ट में एक क्विज का क्वेश्चन आता है जिसे देख के आप पैसा भी कमा सकते हैं, तो लास्ट तक जरूर बने क्योंकि आपको तैयारी के साथ साथ आपको कुछ इनाम भी जीतने का मौका मिल रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आधुनिक भारत का जनक किसे कहा जाता है? Right answer option number A, Raja Ram Mohan Roy को। निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणविक गैस है? परमाणविक गैस है यानी एटॉमिक गैस है। एटॉमिक गैस कौन सा है? ऑप्शन दिया गया चार्ट हो। Right answer option number C, helium gas है। कौन सा है? हीलियम गैस है। हीलियम किस प्रकार के श्रेणी में आता है? आवर्त सारणी में ये आता है निष्क्रिय गैस यानी इनर्ट गैस की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संसद के दोनों सदनों की अध्यक्षता कौन करता है? तो दोनों सदन कौन कौन से हैं? निम्न सदन, उच्च सदन, कौन करता है उनकी अध्यक्षता? तो जैसे आप देखते हैं कि सारे नेता बैठे होते हैं और एक नेता सबसे ऊपर टॉप पे बैठा रहता है, उसको बोलते हैं लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर। वही सबकी बातें सुनती हैं, सुनते हैं और अध्यक्षता होती है। बादलों की दिशा और गति किस यंत्र से मापी जाती है? यंत्र और उसके मापक यंत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बादलों की दिशा और गति किस यंत्र से मापी जाती है? The right answer is option number C, nephoscope से मापी जाती है। नेसो, नेफोस्कोप। आप कमेंट करके बोलिए कि स्टेथोस्कोप से क्या मापा जाता है? स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप से क्या मापा जाता है? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? Right answer option number B, Ajmer में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 24, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? चार ऑप्शन आपके सामने है।
Right answer is option number A, प्रधानमंत्री करते हैं। प्रधानमंत्री ही सबको मंत्रिमंडल देते हैं कि किसका मंत्रालय कौन सा होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर 25, विश्व उपभोक्ता दिवस, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? हाल ही में मनाया गया, आप सभी को पता होना चाहिए कौन सा दिवस कब मनाया जाता है, एग्जाम में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Right answer option number C, पंद्रह मार्च, पंद्रह मार्च को, हर वर्ष पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस यानी वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, अदीना मस्जिद कहाँ स्थित? चार ऑप्शन आपके सामने। अदीना मस्जिद कहाँ स्थित है? आपको मक्का मदीना पता है, अदीना मस्जिद कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number A, West Bengal. जो लोग वेस्ट बंगाल के हैं, पश्चिम बंगाल के हैं, उनको पता होगा अदीना मस्जिद वेस्ट बंगाल में है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, खादी एवं ग्रामीण उद्योग की स्थापना किस पांच वर्षीय योजना के तहत की गई है? ये हर पाँच वर्ष पे होती है, तो एक बार हो चुकी है और ये दूसरी पांच वर्षीय योजना है, दूसरी। Right answer option number A, दूसरी। अगला क्वेश्चन, छिपता हुआ महासागर किस महासागर को कहा जाता है? ये थोड़ा अलग क्वेश्चन है, तो छिपता हुआ महासागर किस महासागर को कहा जाता है? नीचे जरूर कमेंट करें। तो ये कहा जाता है ऑप्शन नंबर बी, आर्कटिक महासागर को छिपता हुआ महासागर भी कहा जाता है। अगला question, question number 29, very important question है। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? मतलब चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से तीन जो है प्राकृतिक बंदरगाह है और एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, तो कौन सा नहीं है आपको बताना है। मुंबई, पारादीप, चेन्नई या Kandla. Right answer is option number C, Chennai बंदरगाह जो है यह प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य लोहा कहाँ से प्राप्त करता है? किस चीज़ से ज़्यादा उसे लोहा मिलती है? चार ऑप्शन आपके सामने है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पालक। पालक में बहुत ही मात्रा में आयरन यानी एफ ई रहती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, सालारगंज संग्रहालय किस राज्य में स्थित है? सालारगंज संग्रहालय किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, हैदराबाद। हैदराबाद सालारगंज संग्रहालय हैदराबाद में स्थित है। अगला क्वेश्चन 32, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया? जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे देश का संविधान बहुत सारे देशों से मिलाकर लिया गया है, तो इसमें जो संविधान है मौलिक अधिकार जो है वह कौन से देश से लिया गया, ये क्वेश्चन पूछा गया है। Right answer option number B, United State of America USA से लिया गया है मौलिक अधिकार। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 आ गया पीरियोडिक टेबल से क्वेश्चन। आवर्त सारणी में अंतिम सदस्य कौन सा होता है? आवर्त सारणी का जो टेबल है उसमें सबसे अंतिम यानी सातवां ग्रुप में कौन सा सदस्य होता है? तो ये ना पूछ के, अंतिम सदस्य ना पूछ के आपसे पूछा जाता है वर्ग सात का एलिमेंट कौन कौन से हैं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निष्क्रिय गैस, इनर्ट गैस। निष्क्रिय गैस यानी इनर्ट गैस। इसमें कौन कौन से गैस आते हैं मैं आपको बता देता हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा। Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये गैसें आती हैं वर्ग सेवन यानी इनर्ट गैस। अगला क्वेश्चन, नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? Question number thirty four, right answer option number A, Bharat Muni है, नाट्यशास्त्र के लेखक Bharat Muni. Next question, question number thirty five, cinema पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? Right answer option number B, वास्तविक प्रतिबिंब, वास्तविक यानी रियल इमेज बनती है। ये इमेज से क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, बैगन किस कुल का पौधा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बैगन किस कुल का पौधा है? 2018 में पूछा गया था। Right answer option number A, Solanaceae वर्ग का पौधा है बैगन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37, Bharat की प्रसिद्ध लैगून झील कहाँ स्थित है? भारत की सबसे प्रसिद्ध झील लैगून झील ये कहाँ स्थित है? Right answer option number A, Chilka झील, ये चिल्का में स्थित है। कहाँ स्थित है? लैगून झील चिल्का में स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38, क्या है क्वेश्चन? रॉकेट चलाने में कौन सा ईंधन प्रयोग होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये पूछने की ज़्यादा संभावना है क्योंकि हाल ही में चंद्रयान मिशन 2 ही है लॉन्च, तो यहाँ से पूछा जाता है रॉकेट चलाने में कौन सा ईंधन प्रयोग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रणोदक यानी प्रोपिलेंट गैस का यूज, ईंधन का यूज किया जाता है। अगला question, question number thirty nine, antibiotics अधिकांशतः कहाँ पाए जाते हैं? किस में पाए जाते हैं एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः सबसे ज़्यादा मात्रा में कहाँ पाए जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जीवाणु में पाए जाते हैं। किसे? जीवाणु में पाए जाते हैं एंटीबायोटिक्स। अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आज का, सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? लास्ट क्वेश्चन, सभी को अपना जरूर कमेंट करें। चलिए बता देता हूँ right answer option number A, Madhya Pradesh में स्थित है, एमपी मध्य प्रदेश में स्थित है सांची का स्तूप। तो दोस्तों ये थे टॉप फोर्टी क्वेश्चन जो कि BPSC Pattern पर आधारित है बिहार दरोगा के लिए। रोज रात नौ बजे आपको टेस्ट मिल जाएगा, रोज रात नौ बजे ऑनलाइन होके आप लोग मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। चलिए आज के क्विज के क्वेश्चन पर बनेंगे और आज की प्राइस की राशि है बीस रुपये। जिन्होंने भी सबसे पहला आंसर देगा उन्हें यह प्राइस दिया जाएगा। आज का क्विज का क्वेश्चन, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके सामने, कावेरी, कृष्णा, गोमती और नर्मदा नागार्जुन। तो बोले नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है?
तो इसका कमेंट करके आपको सबसे पहले आंसर देना है। जिन्होंने भी सबसे पहले आंसर दिया उनको जो है बीस बीस रुपये की राशि का इनाम उनको मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, वीडियो को शेयर जरूर कर दें। रोज़ रात नौ बजे आपको मॉक टेस्ट मिलता ही है, साथ ही साथ आरआरबी एनटीपीसी का मॉडल पेपर रोज़ शाम साढ़े चार बजे अपलोड किया जाता है। तो अगर आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो ये रहा व्हाट्सअप नंबर। वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा हिम्मत मिलती है, लाइक जितना करेंगे उतना ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है और आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.